चलो आज हम आपको अपने टेरिस गार्डन की सैर करवाते हैं। तो ये सबसे पहले तो हम आपको हमारे गार्डन का जो सबसे खूबसूरत पौधा है, गुलाब का पौधा, इसको हम आपको, इससे हम आपको मिलवाते हैं। तो इसमें अभी बहुत अच्छे फूल आए हुए हैं। इस पौधे को हमने कैसे लगाया देखिए आप, यहाँ पे तीन गमले रखे हुए हैं, एक एक के ऊपर एक। तो ये जो सबसे ऊपर जो हमने क्या है, मिट्टी का गमला रखा हुआ है और उसमें गुलाब का पौधा लगा हुआ है। तो ऊपर वाला जो गमला है वो नीचे से खुला है, तो ऊपर वाले गमले की जड़ें नीचे वाले तीसरे गमले तक के जा सकती है। तो इस पौधे को पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं, जड़ें भी अंदर तक के जाती है, जिससे यह पौधे ज़्यादा ग्रोथ करते हैं, जिससे पौधों में ज़्यादा फूल व फल आते हैं। इसके बाजू में ही हमने एक भट्टे का पौधा लगाया है, कांटे वाला भट्टा है, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और देखने में भी बहुत सुंदर दिखाई देता है। तो यह जो पौधा है इसे भी हमने सबसे ऊपर वाले गमले में लगाए हैं और इस पौधे की जड़ें भी ऊपर के गमले से नीचे के तीसरे गमले तक के जा सकती है, क्योंकि जो ऊपर वाला जो गमला है वो नीचे से खुला है, जिससे जड़ें नीचे तक के चले जाती है। ऐसे ही देखिए हम आप इधर के जितने भी गमले हैं वो एक के ऊपर एक रखे हुए हैं और सब ऊपर वाले जो गमले हैं वो ऊपर नीचे से खुले हैं, जिससे ऊपर वाले पौधों की जड़ें नीचे के तीसरे गमले तक के जा सकती है। ये दूर से देखिए यह भट्टे का जो पौधा है कितना स्वस्थ दिखाई देता है, कांटे वाला भट्टा है। इसके बाजू में हमने गुलाब का पौधा लगाया हुआ है और इसमें बहुत अच्छे फल लगे हुए हैं। इस साइड में भी हमने एक कांटे का भट्टा का पौधा लगाया हुआ है गमले में, इसका भी बहुत अच्छा ग्रोथ है, इसमें भी बड़े अच्छे भट्टे लगे हुए हैं। ये देखिए आप इस साइड से कितने अच्छे भट्टे लगे हुए हैं। ये देखिए इसमें बहुत सुंदर भट्टे लगे हैं और अच्छी संख्या में लगे हुए हैं। गुलाब के फूल तो बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं, बहुत ज़्यादा संख्या में इसमें फूल आए हुए हैं। तो ये इस भट्टे में देखिए आप कितने अच्छे सुंदर फल लगे हुए हैं। इस तरफ से हमने यहाँ पे अदरक भी लगाया हुआ है, ये गुड़हल का पौधा है। इस साइड में भी हमने अदरक लगाया हुआ है, अदरक में भी अच्छी ग्रोथ है। इस साइड हमने यहाँ पे एक देसी भट्टे का पौधा लगाया है। इस तरफ की लाइन में हमने देसी गुड़हल का पौधा लगाया हुआ है, जो दुर्गा जी को चढ़ाते हैं। बहुत ही सुंदर दिखाई देता है यह पौधा, इसके फूल। ये गुड़हल की दूसरी प्रजाति का फूल है, ये बहुत ही सुंदर दिखाई देता है, थोड़े बड़े आकार का आता है फूल और पर्याप्त संख्या में इसमें कलियां भी आती है। यह मिर्ची का पौधा है, ये इसमें जो पत्ती है वो काले कलर की आती है और इसमें जो फल लगते हैं वो भी काले कलर के ही आते हैं और बहुत ही सुंदर पौधा दिखाई देता है। खाने में भी बहुत ज़्यादा तीखी लगती है मिर्ची। ये देसी मिर्ची का पौधा है, इसमें भी देखिए आप बहुत अच्छे फल लगने लग गए हैं और इसमें फूल भी आ रहे हैं। इस साइड में ये देसी भट्टे का पौधा है, इस ये मैंने अपने गांव से लाया था। अब देखते हैं इसमें कितने बड़े आकार के फल लगते हैं। अभी थोड़ा सा लेट है पौधा।
इस साइड की पंक्ति में हमने सारे भटे के पौधे लगाए हैं और बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। ये देखिए, सब हमने गमलों के ऊपर हमने गमले रखे हैं। ऊपर के सारे गमले खुले हैं, जिससे ऊपर के पौधों की जड़ें नीचे वाले गमले तक के जा सकती है, जिससे पौधों का विकास ज़्यादा होता है और इनमें फल और फूल भी ज़्यादा मात्रा में आते हैं। ये भट्टे का पौधा देखिए कितना स्वस्थ दिखाई देता है और बहुत अच्छा ग्रोथ किया है इस पौधे ने। इस तरफ़ की पंक्ति में हमने सारे गुड़हल के पौधे तैयार करके लगाए हैं। सब ये प्लास्टिक की डिक्की में हमने पौधों को लगाए हैं। देखिए, हम पैसे कबाड़ से जुगाड़ कर सकते हैं अपने जीवन में। कम खर्चे में भी हम बहुत अच्छा गार्डन तैयार कर सकते हैं। यह गुड़हल के ही प्रजाति का एक फूल आता है। यह भी बड़ा सुंदर दिखाई देता है और थोड़ा लंबे समय के लिए पौधों में फूल रहते हैं, बहुत जल्दी नहीं गिरते हैं। यह भी एक गुड़हल की गुड़हल का ही पौधा है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर ऑर्नामेंटल प्लांट है। इसको हमने गमले में लगाया, इसके साथ में हमने भट्टे का भी पौधा लगा दिया। इसमें बरबट्टी में भी फल लग रहे हैं। तो यह हमारा टेरिस गार्डन हमने छोटा सा बनाने का प्रयास किया है। यदि आप भी चाहे तो अपने छत के ऊपर इस प्रकार से छोटा सा हम एक गार्डन डेवलप कर सकते हैं, जिससे हमारा सुबह समय, सुबह और शाम का जो टाइम है, हम इसका सदुपयोग कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं फूल। गुलाब में तो बहुत ही बढ़िया फूल आए हैं। अभी थोड़ा धूप खिल गई है, धूप के कारण पौधे बहुत बहुत ही सुंदर दिखाई दे रहे हैं। पर्याप्त लाइट भी दिखाई दे रहा है गार्डन के अंदर। आज ही मैंने इस गार्डन की थोड़ा साफ़ सफ़ाई किया था और मैंने सोचा कि क्यों न मैं अपने टेरिस गार्डन की सुंदरता है, इसे मैं आपके साथ शेयर करूँ। यहाँ पर हमने कुछ लहसुन और प्याज के पौधे लगाए हैं जो सब्जियों को फ्राई करने के लिए बहुत ही काम में आते हैं। सब्जियों का स्वाद बढ़ाने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहता है। ये काली मिर्ची का पौधा है जिसके मैंने अभी जिससे पहले आपसे आपसे चर्चा किया था, बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। वो देखिए आप पत्तियाँ कितनी सुंदर दिखती है और ये देखो काले कलर की इसमें फूल आते हैं और फल लगते हैं। ये देखिए हमने मिट्टी के गमले में अदरक को लगाया, कितनी स्वस्थ दिखाई देती है और बहुत ही बढ़िया ग्रोथ की इसने। आप भी यदि चाहे तो अपने घर में गमलों में इस प्रकार से अदरक को लगा सकते हैं। नीचे जो हमने बरबट्टी और काशीबाल के जो बेले लगाए हैं, उन वो जो बेले हैं वो ऊपर में चढ़ गए हैं और ऊपर देखिए आप इसमें बरबट्टी में भी अच्छा फल लग जाता है और एक दो दिन में बढ़िया पर्याप्त बरबट्टी निकल जाती है। इसे हम गाँव की भाषा में इस बरबट्टी को जुड़ुंग बरबट्टी कहते हैं और इसमें फल पर्याप्त मात्रा में लगते हैं। यदि आप भी चाहे तो घर में इन बीजों को लगा सकते हैं। यदि आपको जुड़ुंग बरबट्टी के बीजों की ज़रूरत हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमने जो भट्टे लगाए हैं इसके भी हम बीज तैयार कर रहे हैं। कांटे वाले भट्टे हैं, बहुत बढ़िया पर्याप्त संख्या में इनमें फल लगते हैं। आप चाहे तो हमसे संपर्क करके आप बीज हमसे ले सकते हैं। यदि कोई कमेंट्स हो तो आप हमें लिख करके भेज सकते हैं।
यह अपराजिता का पौधा है, डबल कली में फूल खिलता है, सिंगल कली में भी आता है, परंतु हमने जो पौधा तैयार किए हैं डबल कली वाला है, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है और बहुत ज़्यादा संख्या में इसमें फूल आते हैं। एक अपराजिता का पौधा हर घर में होना चाहिए, इस पौधे को शुभ माना जाता है। ये रबर प्लांट का पौधा है, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। इसमें देखिए जो पत्तियाँ रहती है, इसमें जो सेड बनते हैं कलर के, तीन या चार कलर के सेड बनते हैं, जो पौध, यह पौधा अपने आप में बहुत सुंदर दिखाई देता है। इस पौधे के साथ हमने कुछ सदाबहार के भी फूल लगा दिए हैं, पौधे लगाए हैं, इनमें फूल आने वाले हैं। यह गेंदे का पौधा है, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है यह गेंदा, बहुत बढ़िया कलर है। इसे आप चाहे तो आप भी अपने घर में गमलों में लगा सकते हैं। ये स्पाइडर प्लांट है, ये स्पाइडर प्लांट की दूसरी प्रजाति है। इसमें जो पत्ते हैं बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। इसमें किनारे इसके सफ़ेद कलर में रहते हैं और बीच में हरे कलर की पत्तियां होती है, बहुत ही सुंदर दिखाई देती है। और इन्हें हम सब कलम से तैयार किए हैं। ये कोलियस का पौधा है, ये भी बहुत सुंदर दिखाई देता है। यदि हम इनके ऊपर की ब्रांच को यदि तोड़ते रहे तो इसमें शाखाएं ज़्यादा संख्या में आने लगती है, जिससे यह पौधा बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। ये हमने गमले में एक दो पौधे पालक के लगा के रखे हैं। इसके जो पत्ते निकलते हैं, इन पत्तों से हम दाल पालक बना बना लेते हैं। इन गमलों में हमने बारहमासी लहसुन लगा के रखा है, जो हर दिन सब्जियों को फ्राई करने के हम इसको काम में लेते हैं और कभी इसे चीले भी बना लेते हैं। बहुत ही सुंदर लगते हैं, अच्छे अच्छे स्वादिष्ट लगते हैं इसके चीले। यह देखिए सेमी का बेला नीचे से हमने नीचे लगाया हुआ और बेले से देखो ये चढ़ते हुए देखो ये कहाँ तक ये तीसरे मंजिल तक के लगभग पहुँच गया है। बहुत ही बढ़िया बेला है। अब देखिए अब इसमें अब फूल आने वाले हैं, अब ये फल देना चालू कर देंगे। पर्याप्त मात्रा में सेमी निकल जाती है। और यहाँ देखिए अभी दीवार के सहारे हैं तो इसमें बंदर भी खाने का इसमें डर नहीं है। तो इस प्रकार से हम घर में इस प्रकार से अपना पौधों को तैयार कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये हमारा एक छोटा सा प्रयास है, हमने अपने छत के ऊपर एक गार्डन तैयार करने का हमने प्रयास किया है। आप भी चाहे तो अपने घर में इस प्रकार से थोड़ा सा मेहनत करके गार्डनिंग गार्डनिंग के शौक़ को आप पूरा कर सकते हैं। यदि आपको हमारा काम यदि अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हम भविष्य में थोड़ा सा मोटिवेट हो और हमारे काम यदि अच्छा लगा हो तो इसे लाइक भी ज़रूर करें और जो बाजू में जो बेल बटन होती है उसे भी आप क्लिक कर दें, जिससे जो भी हम भविष्य में जो भी हम वीडियो डालें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ये इस प्रकार से हमने छत के ऊपर हमने ये गार्डन बनाने का प्रयास किया है। इसको एक बार हम और इस साइड से हम थोड़ा सा घुमा के दिखा देते हैं। इसमें हमने जालियाँ भी लगाए हैं। ये सब सारा जो भी मेहनत है ये हमने अपने हाथ से की है। इसी इसमें किसी भी लेबर का भी कोई इसमें हमने सहयोग नहीं लिया है।
ये गेंदे का देखो फूल कितना सुंदर दिखाई देता है, मन को बड़ा लुभावना लगता है ये। ये अपराजिता के फूलों को मैं फिर से आपको दिखाता हूँ। आप देखिए कितने सुंदर फूल लगते हैं और ये पौधा ज़रूर अपने घर में लगाए, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। अपराजिता इसका नाम है। एक बार फिर से हम आपको ये भट्टे दिखाते हैं, कितने सुंदर दिखाई देते हैं। बहुत ही बढ़िया भट्टा है। इसके यदि बीज आपको चाहिए तो अगले सत्र में आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये दो भट्टे हमने बीज के लिए रखा है। ये जब पूरे पक जाएंगे तो हम इनके बीजों को बाहर निकाल के रख लेंगे और जिसे भी ज़रूरत होगी हम उसे हम देने का प्रयास करेंगे।
ये देखिए गुड़हल का फूल कितना सुंदर दिखाई देता है, बढ़िया लहर रहा है, हवा चल रही है।
ये देखिए गुड़हल कितना सुंदर कलर दिखाई दे रहा है।
आखिरी में फिर से हम आपको गुलाब की सैर कराते हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं फूल। अभी धूप आ गई इसलिए मैं सोचा कि एक बार फिर से हम आपको गुलाब के फूलों की सैर करवाएं।
ये देखिए कैसा अंदर से दिखाई देता है हमारा गार्डन, बहुत ही सुंदर दिखाई देता है।